Hello friends, my name is Sumant और आज हम लोग डिस्कस करेंगे art and culture and Indian history के वो क्वेश्चन UPSC Prelims 2009 और 2010 में आए थे। चलिए देखते हैं पहला सवाल। Who among the following governor generals created the Covenanted Civil Services of India, which later came to be known as ICS, Indian Civil Services? Warren Hastings, Lord Wellesley, Lord Cornwallis, Lord William Bentinck. तो दोस्तों, हमारे कॉलोनियल एरा में जो लॉर्ड कॉर्नवालिस थे उन्हें हम father of civil services in India कहते हैं। इन्होंने ही कोवेनेंटेड सिविल सर्विसेज की स्थापना की थी उस समय। आंसर है क्या? C. What was the immediate cause for the launch of Swadeshi movement? ये क्यों हुआ था, उसका इमीडिएट काउज क्या था, क्या था उसका तत्कालिक कारण? The partition of Bengal done by Lord Curzon, ये था क्या? जी हाँ दोस्तों, लॉर्ड कर्जन ने उस समय बंगाल का पार्टीशन अनाउंस कर दिया था और उसको इफेक्ट मिला दिया था। देखिए हुआ क्या था कि जो पार्टीशन था बंगाल का उसको अनाउंस किया गया था 4 जुलाई 1905 को और उसको इफेक्ट में लाया गया था, उसको इम्प्लीमेंट किया गया था अक्टूबर 16 1905 को। ध्यान दीजिए दोनों अलग अलग डेट हैं, उसको अनाउंस किया गया था पहले और उसको इम्प्लीमेंट किया गया था बाद में। तो ये जो स्वदेशी मूवमेंट था वो इसी पार्टीशन के कारण लॉन्च किया गया था। मेरा आंसर है ए। बाकी जो बी, सी और डी हैं वो गलत हैं। दोस्तों मैं आपको पहले बता चुका हूं कि मॉडर्न इंडिया के लिए हमारी जो बुक्स होंगी वो Prelims के लिए और Mains के लिए दोनों के लिए सेम होंगी। तो देखिए, जब आप Prelims के लिए स्वदेशी मूवमेंट पढ़ रहे होंगे तो आप फैक्ट्स पर ध्यान देंगे, जब आप Mains के लिए पढ़ रहे होंगे तो आप जो कारण है उसके उस पर ध्यान देंगे, प्लस इस मूवमेंट में कौन-कौन से काम हुए थे वो सब देखना है। जैसे कि कभी-कभी सवाल आता है कि जो जो चीज़ें हमने स्वदेशी मूवमेंट में की थी गांधी जी ने उसी को आगे बढ़ाया, इस पर कई बार क्वेश्चन आते रहते हैं। जैसे कि हमने जो था वो हमारी हमारी जो स्वदेशी चीज़ें हैं उसका इस्तेमाल हमने किया था, फिर जो बायकॉट था उसको हमने अपनाया था, जो मास मोबिलाइजेशन होता है उसको हमने किया था। तो ये सब चीज़ें गांधी जी ने भी करी थी। यहाँ पर आप ये आप ये बताइए कि जो पार्टीशन था बंगाल का उसको कब एनुलमेंट किया गया था, इसको कब रद्द किया गया था। जो बंगाल है उसका पार्टीशन करने का मकसद क्या था? उसका मकसद ये था कि बंगाल को जो भारत में जो नीतियाँ चल रही थी उस समय, जो आंदोलन चल रहे थे, उसका हब था बंगाल उस समय। तो बंगाल को उसे कमज़ोर करना था ब्रिटिश गवर्नमेंट को, तो इसी कारण से उन्होंने बंगाल को पार्टीशन किया, मगर इसको बाद में एनुअल कर दिया गया था, इसको बाद में रद्द कर दिया गया था। रद्द करने के बाद जो राजधानी है वो दिल्ली शिफ्ट कर दी गई थी। इससे क्या हुआ? इससे बंगाल का जो इम्पोर्टेंस है वो अपने आप गिर गया, कोई खून नहीं बहा, कोई आंदोलन नहीं हुआ। जो काम सरकार पार्टीशन कर, करके अचीव करना चाहती थी वो काम उन्होंने जो कैपिटल है उसको शिफ्ट करके अचीव कर लिया। तो आपको बताना है कि ये जो कैपिटल का शिफ्ट था ये कब किया गया था और जो पार्टीशन था बंगाल का उसको कब रद्द किया गया था।
अगला सवाल है चंपारण मूवमेंट से। Doctor Rajendra Prasad persuaded Mahatma Gandhi to come to Champaran to investigate the problems of of peasants. दोस्तों, राजेंद्र प्रसाद जी नहीं बुला कर लाए थे, एक किसान था राजकुमार शुक्ला, वो महात्मा गांधी को बुला करके लाए थे चंपारण में। पहला हो गया गलत। Acharya J B Kripalani was one of the Mahatma Gandhi's colleague in his Champaran investigation. जी हाँ दोस्तों, हमारे राजेंद्र प्रसाद और कृपलानी जी दोनों थे गांधी जी के साथ में। मेरा सेकंड है सही है, आंसर क्या है? बी ओनली। तो कभी-कभी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि चंपारण में और कौन-कौन से नेता इन्वॉल्व थे, कौन-कौन से इन्वॉल्व थे? राजेंद्र प्रसाद जी थे, जी हाँ, ए एन सिंह थे, जे बी कृपलानी जी थे, ये सभी महात्मा गांधी जी के साथ चंपारण मूवमेंट में इन्वॉल्व थे। ये मूवमेंट आखिर किया क्यों गया था? इस मूवमेंट के पीछे जो, जो कारण था वो तिनकठिया सिस्टम था। देखिए बिहार में होता क्या है कि बिहार में एक बीघा, एक बीघा में होता है 20 कट्ठा, ठीक है। तो 20 कट्ठे में जो ब्रिटिश हैं उन्होंने ये कहा था कि आपको इस 20 कट्ठे में से 3 कट्ठे में आपको नील की खेती करनी पड़ेगी। कितने की? 20 कट्ठे में से 3 कट्ठे में आपको नील की खेती करनी पड़ेगी, उसमें आप और कोई फसल नहीं लगा सकते, आपको केवल नील ही उगाना पड़ेगा। तो जो किसान थे वो इसके खिलाफ थे, इन्हीं का वो विरोध कर रहे थे और चंपारण मूवमेंट हुआ था इसको अबॉलिश करने के लिए, इस तिनकठिया सिस्टम को इन्वॉल्व, को अबॉलिश करने के लिए। अगला क्वेश्चन है Art and Culture सेक्शन से। There are only two non examples of cave painting of the Gupta period. किस पीरियड का? गुप्ता पीरियड के जो दो मेन पेंटिंग है, केव पेंटिंग है, उसके बारे में पूछ रहा है। One of these paintings of Ajanta cave, पहला है अजंता केव, दूसरी पेंटिंग कौन सी है? बाघ केव की, एलोरा केव की, लोमश ऋषि केव की, नासिक केव की। तो दोस्तों इसको आप ऐसे एलिमिनेट कर सकते हैं। जो लोमश ऋषि केव है वो मौर्य काल की है, वो गुप्ता काल की नहीं है। गुप्ता काल बाद में आया था, मौर्य काल काफी पहले आया था, तो मैंने सी काटा। देखिए जो अजंता केव है उसके अलावा जो बाघ केव है वो, वो दो पेंटिंग है जो कि गुप्ता काल के फाइनेस्ट एग्जाम्पल में से आते हैं केव पेंटिंग के। तो मेरा आंसर क्या है? मेरा आंसर है ए। देखिए अजंता केव है महाराष्ट्र में और बाघ केव है मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। जो गुप्तन पेंटर्स थे वो क्या पेंट करते थे? वो बुद्ध के जो लाइफ इवेंट्स हैं उसको पेंट करते थे और वो सीन्स सेकुलर होते थे, कई सीन्स। तो कुछ सीन होते थे रिलीजियस और, और कुछ सीन होते थे सेकुलर। तो देखिए इसके बाद और चीज़, जो पेंटिंग थी गुप्ता काल की जो पेंटिंग थी उसकी जो प्रॉपर्टीज क्या थी, वहाँ पर लाइंस में डेलिकेसी थी, वहाँ पर जो कलर थे वो काफ़ी ब्रिलियंट थे और एक्सप्रेशन में काफ़ी रिचनेस थी। तो अगर आपसे कभी क्वेश्चन आए ऐसा कि which of these are the are the properties of Guptan painting, आपको दिया दिया रहेगा 1 2 3 और आपको चौथा दिया, दिया रहेगा कुछ और, तो आपको क्या लगाना है आंसर? जो फोर्थ है वो आपका आंसर होगा, क्योंकि वो इस गुप्ता काल की प्रॉपर्टी नहीं होगी।
जो स्टोन टेम्पल कॉन्सेप्ट था वो इसी पीरियड में डेवलप हुआ। किस पीरियड में? गुप्ता पीरियड में। जो एलोरा केव्स थे वो गुप्ता के द्वारा नहीं बनाए गए थे, ये राष्ट्रकूटों द्वारा बनाए गए थे। और जो नासिक केव था, नासिक केव गुप्ता काल के पहले बनाए गए थे। तो मेरा जो नासिक केव है इसको मैंने काट दिया और जो एलोरा केव है उसको भी मैंने काट दिया। तो हम लोग अगर, अगर हम लोग एलिमिनेट करते तब भी हम लोग पहुंच सकते थे बाघ केव के पास, ठीक है। अगला सवाल है, after quit India movement C Rajagopalachari, Chakravarti Rajagopalachari issued a pamphlet entitled the way out. Which one of the following was proposal in this pamphlet? कौन, इसमें क्या प्रपोज किया गया था इस, इस, इस पैम्पलेट में? तो दोस्तों ये जो पैम्पलेट था इसे हम लोग राजा फार्मूला भी कहते हैं, मतलब कि ये जो था वो चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य फार्मूला भी कहते हैं इसको। आप स्पेक्ट्रम की जो किताब उसमें देखेंगे तो आपको पूरा मिल जाएगा। The establishment of a war advisory council composed of representative of British India and Indian states, ये नहीं था। देखिए उसमें हुआ क्या था कि जो मुस्लिम लीग है और जो कांग्रेस है उसके वो लोग ये डिसाइड नहीं कर पा रहे थे कि आखिर हम करें क्या। वहाँ पर एक कॉन्स्टिट्यूशनल डेडलॉक हो गया था। तो इसी डेडलॉक को रिजॉल्व करने के लिए इन्होंने ये, ये, ये फॉर्मूला सुझाया था। मेरा आंसर है डी। इसमें उन्होंने ये कहा था कि जो कांग्रेस की जो डिमांड है इंडिपेंडेंस की उसको लीग इंडोर्स करेगा, उसको वो सपोर्ट करेगा। फिर अगर इंडिपेंडेंस के बाद जो इंटरिम गवर्नमेंट बनेगी उसमें मुस्लिम लीग जो है वो कांग्रेस के साथ कोऑपरेट करेगा for a transitional period. At the end of the war a commission would be appointed to demarcate the district having Muslim population in majority, ठीक है, और वहां पर एक प्लेबिसाइट कराया जाएगा। मतलब कि इस फार्मूले में वो सभी चीज़ें थी जो उस डेडलॉक को रिजॉल्व कर सकती थी। अगर आप पे, अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाए कि क्या गांधी जी ने इस फार्मूले को सपोर्ट किया था, तो आपको आंसर देना है क्या? जी हाँ, गांधी जी ने राजगोपालाचारी फार्मूले को सपोर्ट किया था। देखिए यहाँ पर पार्टीशन की बात करी गई है, फिर भी गांधी जी ने उस फार्मूले को सपोर्ट किया था। आपको यहाँ पर एक बात और ध्यान देनी है कि ये जो पूरे जो प्रोविजंस थे वो तभी इंप्लीमेंट होंगे जब हमें इंडिपेंडेंस मिल जाता। मतलब कि ये टर्म्स तभी इंप्लीमेंट होंगे जब इंग्लैंड से जो पूरा फुल ट्रांसफर, फुल पावर है वो इंडिया को ट्रांसफ़र कर दिया जाता। जो मुस्लिम लीग थी उनको कुछ ऑब्जेक्शंस थी। उन्होंने ये कहा था कि कांग्रेस को हमारी जो टू नेशन थ्योरी है, टू नेशन थ्योरी है उसको सपोर्ट करना होगा। और वो ये भी कह रहे थे कि जब प्लेबिसाइट कराया जाएगा तो वहाँ पर केवल मुस्लिम वोट करेंगे। ध्यान दीजिए यहाँ पर कह रहा है all inhabitants will vote. Muslim League का कहना था कि सभी लोग नहीं, केवल मुस्लिम लोग ही वोट करेंगे उस प्लेबिसाइट में। तो यहाँ पर जो बात थी वो अटक गई थी।
अगला सवाल है, four resolution were passed at the famous Calcutta session of Indian National Congress. ये सेशन कब हुआ था? कलकत्ता सेशन हुआ था 1906 में। इसको किसने प्रिसाइड किया था? इसकी अध्यक्षता की थी दादा भाई नौरोजी ने। इसमें the question of either retention और rejection of this four resolution, ये जो चार रेजोल्यूशन पास किए गए थे उस पर एक अस-, वो जो था वो कॉज ऑफ स्प्लिट बन गया था कांग्रेस में। ज-, आ, आपको पता होगा कि 1907 में जो सूरत अधिवेशन था उसमें कांग्रेस की पार्टीशन हो गई थी, वो जो कांग्रेस था वो स्प्लिट हो गया था। तो which of the following was not one of those resolution, चार में से कौन है जो रेजोल्यूशन नहीं था वो? Annulment of partition of Bengal, boycott, national education, swadeshi. तो दोस्तों इनमें से जो पहला है वो इन चार रेजोल्यूशन में से एक नहीं था। पहला कौन था? पहला था बायकॉट, दूसरा रेजोल्यूशन था नेशनल एजुकेशन पर, तीसरा था स्वदेशी पर, और चौथा था किस पे? चौथा था सेल्फ गवर्नमेंट पर। चौथा पार्टीशन वाला नहीं था। तो मेरा आंसर क्या है? मेरा आंसर है A. With reference to Simon Commission's recommendation, which of the following statements is correct? It recommended the replacement of diarchy with responsible government in provinces. सही है क्या? जी हाँ दोस्तों, ये पहला स्टेटमेंट सही है। It proposed the setting up of inter-provincial council under the Home Department. नहीं। It suggested the abolition of bicameral legislature at the, at, at the center. नहीं। It recommended the creation of Indian Police Service with a provision for increased pay and allowance for British recruits as compared to recruit, Indian recruits. B, C और डी ये तीनों हैं जो इसके रिकमेंडेशन नहीं है, पहला इसका रिकमेंडेशन है। तो देखिए जब 1919 में government of India act pass हुआ था तो इसी में ये कह दिया गया था कि 10 साल के बाद एक कमीशन को अपॉइंट किया जाएगा जो कि गवर्नेंस सिस्टम है उसका जो प्रोग्रेस है उसको इन्वेस्टिगेट करेगा। तो 1919 में पास हुआ, 1929 में ये, ये जो कमीशन है वो अपॉइंट होना था, मगर जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी इंग्लैंड में उन्होंने थोड़ा सा पहले ही इसको अपॉइंट कर दिया। ये जो साइमन कमीशन है इसका ऑफिशियल नाम है इंडियन एसेचुअरी कमीशन। क्या नाम है? Indian statutory commission. इसमें 7 मेंबर थे। कौन-कौन 7 मेंबर? 7 पार्लियामेंट के मेंबर, जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है ना उसके 7 मेंबर थे इसमें, उसके 7 एमपीज थे। वो क्यों आए थे? वो यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स जो किए गए थे उसको स्टडी करने आए थे। इसका जो चेयरमैन था वो कौन था? वो थे जॉन साइमन। इस साइमन कमीशन ने रिकमेंड किया था the, the replacement of dyarchy with responsible government in provinces. इसको रिप्लेस कर दिया गया था 1935 वाले एक्ट से। आपको अब ये बताना है कि जो प्रोविंसेस थे उसमें डायरकी किस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था।
अब कुछ फैक्चुअल सवाल है यहाँ पर। Consider the following statements. The Bombay Manifesto signed in 1936 openly opposed the preaching of socialist idea. जी हाँ दोस्तों, ये जो मैनिफेस्टो था उन्होंने नेहरू जी के जो सोशलिस्ट आइडिया थे उसको अपोज किया था, पहला सही है। It evoked support from a large section of business community from all across India. नहीं, ऐसा नहीं कह सकता, ये सही नहीं है। मेरा आंसर है A, one only. Among the following who was not a proponent of bhakti cult? Nagarjuna, Sant Tukaram, Tyagaraja, Vallabhacharya. तो दोस्तों इनमें से जो, जो नागार्जुन हैं वो भक्ति सेंट के अंदर नहीं आते। तुकाराम जी हैं, त्यागराज जी हैं, वल्लभाचार्य जी हैं, चैतन्य महाप्रभु हैं, मीराबाई, रामदास, त्यागराज, अन्नामाया, अप्पा, नामदेव, और जो तुकाराम है, कबीर, वेदांत देशिका और वल्लभाचार्य और रामकृष्ण, ये सारे हैं जो भक्ति सेंट हैं। नागार्जुन जो है वो नहीं है। For the Karachi session of Indian National Congress in 1931 presided over by Sardar Patel. ध्यान दीजिए, इस सेशन को प्रिसाइड किया गया था, किया था सरदार पटेल ने। सेशन कब हुआ था? ये सेशन हुआ था 1931 में। इसकी खास बात क्या थी? इसकी खास बात यह थी कि इस सेशन में जो resolution of fundamental rights and economic programme था उसको ड्राफ्ट किया गया था। तो इसे किसने किया था? इसको ड्राफ्ट किसने किया था? सेशन को प्रिसाइड किया था पटेल जी ने। इस ड्राफ्ट को किसने बनाया था? गांधी जी, नेहरू जी, राजेंद्र प्रसाद और अंबेडकर। तो दोस्तों इस ड्राफ्ट को बनाया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, जो कि मोतीलाल नेहरू जी के सुपुत्र थे। अच्छा, आप यहाँ पर ये बताइए कि जो नेहरू रिपोर्ट थी, नेहरू रिपोर्ट कब आई थी, प्लस इसको किसने बनाया था, कौन इसमें इन्वॉल्व था? Who among the following official Congress negotiation with Cripps mission? ये मिशन कब आया था? ये मिशन ऑर्गेनाइज किया गया था मार्च 1942 में। British government launch the mission to secure Indian cooperation and support their effort in world war two. World war two में इंडियन कोऑपरेशन को सिक्योर करने के लिए ये क्रिप्स मिशन भेजा गया था। इसमें कुछ चीज़ें ऑफर की गई थी। इस मिशन को हेड कर रहे थे सर स्टैफोर्ड क्रिप्स। तो इस मिशन से नेगोशिएशन, से नेगोशिएशन करने के लिए कौन-कौन से लोग आए थे? गांधी जी और पटेल, आचार्य कृपलानी और राजगोपालाचारी, नेहरू और आजाद, राजेंद्र प्रसाद एंड किदवई। दोस्तों इनमें से जो नेहरू थे और आजाद जी थे, यही दोनों ने क्रिप्स मिशन से नेगोशिएशन की थी। मेरा आंसर है C. During the Indian freedom struggle, why did Rowlatt Act arouse popular indignation? It curtailed the freedom of religion. It suppressed the Indian traditional education. It authorized the government to imprison people without trial. It curbed the trade union activities. कौन सा सही है? सही है आंसर सी। जो गांधी जी थे ने, थे उन्होंने इस एक्ट के खिलाफ उन्होंने सत्याग्रह लॉन्च की थी। कब? 6 अप्रैल 1919 को।
Which one of the following began with Dandi March? काफी आसान सवाल है। Home rule movement, non cooperation movement, civil disobedient movement और क्विट इंडिया मूवमेंट। कौन सा आंसर है? इसका आंसर है सी, सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट। इस दांडी मार्च से कुछ क्वेश्चन बन सकते हैं। देखिए, जब दांडी मार्च के लिए गांधी जी निकले तो उन्होंने ये मार्च कहाँ से शुरू की थी? ये मार्च उन्होंने शुरू की थी साबरमती आश्रम से। उनके साथ 78 फॉलोअर्स थे। ये मार्च शुरू की गई थी 12 मार्च 1930 को। ये कहाँ जाने वाली थी? ये डांडी इलाके में जाने वाली थी। क्यों? To break salt law. Gandhi ji covered a distance of 240 miles, 240 miles in 24 days, मतलब कि 10 मील प्रतिदिन, ठीक है। On reaching the sea shore on 6 अप्रैल, कब शुरू की थी? 12 मार्च को शुरू की थी और 6 अप्रैल को वहां तक पहुंचे। वहां पर उन्होंने जो नमक है वो उठाया और जो सॉल्ट लॉ है जो ब्रिटिश ने पास किया था उसको तोड़ा। By picking handful of salt, Gandhi ji inaugurated the civil disobedient movement, a movement that was to remain unsurpassed in the history of Indian national movement. अच्छा, मेंस में कई बार क्वेश्चन ये आता है कि जो गांधी जी थे ने, थे उन्होंने सॉल्ट को ही क्यों चुना, आखिर उन्होंने सॉल्ट को क्यों चुना? अगला सवाल है, which of the following movements is, uh, is the slogan do or die associated? किस मूवमेंट में कहा था गांधी जी ने डू और die? Swadeshi movement, non cooperation movement, civil disobedience movement और क्विट इंडिया मूवमेंट। दोस्तों, क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान ही गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था। मेरा आंसर डी है। Which of the following founded the Ahmedabad textile labour association? Gandhi, Patel, Joshi, Kripalani. इनमें से आंसर क्या है? फैक्चुअल सवाल है, आंसर है ए। महात्मा गांधी ने 1920 में अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना की थी। In the context of Indian freedom struggle, 16 October 1905 is well known for which of the following reasons? The proclamation of Swadeshi movement was made in the Calcutta Town Hall. Partition of Bengal took, took effect. Dadabhai Naoroji declared the goal of Indian National Congress was Swaraj. Lokmanya Tilak started Swadeshi movement. दोस्तों, आपको मैंने कुछ देर पहले ही बताया कि जो पार्टीशन है उसका अनाउंस पहले किया गया था और उसको इंप्लीमेंट किया गया था बाद में। तो उसको इंप्लीमेंट कब किया गया था? 16 अक्टूबर 1905 को। मेरा आंसर क्या है? मेरा आंसर है B, partition of Bengal took effect on this date. जो अनाउंस किया गया था कब किया गया था? अनाउंस किया गया था 4 जुलाई 1905 को और इफेक्ट में आया 16 अक्टूबर 1905 को। In the individual satyagraha, Vinoba Bhave was chosen as the first satyagrahi. Who was the second? दोस्तों, हम कभी भी देखते हैं कि कोई मेजर इवेंट होता है तो उसमें जो फर्स्ट कौन आया हम लोग इस पर ध्यान देते हैं, जो सेकंड आया उस पर हम ध्यान ज़्यादा नहीं देते। UPSC ने इस पर ध्यान देते हुए आपसे क्वेश्चन पूछ लिया कि जो पहले थे वो थे विनोबा भावे जी, दूसरे कौन थे? दूसरे सत्याग्रही थे हमारे नेहरू जी। आंसर है बी। आखिर ये सत्याग्रह क्यों किया गया था? आखिर ये इंडिविजुअल सत्याग्रह क्यों किया गया था? This satyagraha was, was organised to protest against India's forced participation in world war. कौन सा वर्ल्ड वॉर? वर्ल्ड वार 2, ठीक है।
विनोबा भावे जी एक और आंदोलन से जुड़े हुए थे। वो आंदोलन जो था वो जमीन से रिलेटेड था। वो उस आंदोलन का नाम क्या है आपको ये बताना है। Consider the following statements. Cripps proposals include the provision for full independence of India. दोस्तों ब्रिटिश ने हमें फुल इंडिपेंडेंस कभी नहीं दी थी। जब 1947 में government of India act pass हुआ था उस समय भी भारत और पाकिस्तान, इंडिया और पाकिस्तान को डोमिनियन स्टेटस दिया गया था। क्या दिया गया था? डोमिनियन स्टेटस दिया गया था। भारत और पाकिस्तान को इंडिपेंडेंट नेशन नहीं डिक्लेयर किया था ब्रिटिश ने। हमने इसको हटा करके खुद को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर किया था। तो मेरा पहला हो गया गलत। Creation of constitutional making body, जी हाँ दोस्तों ये बात थी इस, इस, इस प्रपोजल में। सेकंड सही है। मेरा आंसर क्या है? टू ओनली। ये जो प्रपोजल था वो आया था मार्च उन्नीस सौ बयालीस में। कब आया था? 1942 में। This was, uh, this, uh, proposal offered dominion status. और यहाँ पर एक क्वेश्चन मेकिंग बॉडी बनेगी जहाँ पर जो ब्रिटिश प्रोविंसेस हैं और जो प्रिंसिपल स्टेट्स हैं वहाँ के इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव आएंगे और संविधान का निर्माण करेंगे। वॉर के दौरान एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल भी बनाया जाएगा composed of leaders of principal, uh, section of Indian people, but the British government would retain the control of defence of India. दोस्तों ध्यान दीजिए, डिफेंस ऑफ इंडिया का कंट्रोल ब्रिटिश ने कभी नहीं छोड़ा। जो मार्शल थे वो हमेशा ब्रिटिश हुआ करते थे। During the freedom struggle, Aruna Asaf Ali was a major woman organizer in of underground activity in CDM, NCM, Quit India Movement, Swadeshi Movement. तो दोस्तों अरुणा आसफ अली ने क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान जो बॉम्बे है वहाँ के जो ग्वालियर टैंक मैदान है वहाँ पर उन्होंने झंडा फहराया था। तो वो इस मूवमेंट के दौरान एक्टिव थी। The instrument of instruction contained in the Government of India Act 1935 have been incorporated in Constitution of India in the year 1950 as 1935 वाला जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है उसमें दिया गया था एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन, जो कि जो ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट है उसको ये इंस्ट्रक्शन दिए गए थे। वो जो इंस्ट्रक्शन है उसको हमने क्या किया, उसको हमने अडॉप्ट किया as directive principle of state policy. मेरा आंसर है बी। इस क्वेश्चन आपको दिए गए हैं टेम्पल्स और अगले में दिए गए हैं आपको स्टेट जहां पर बसे हुए हैं। वैसकरा टेम्पल, राजारानी टेम्पल, कंदरिया महादेव टेम्पल और भीमेश्वर टेम्पल। तो दोस्तों इसमें से सबसे फेमस जो है वो है क्या है, वो है कंदरिया महादेव टेम्पल। ये कहाँ है? ये महादेव टेम्पल है हमारे कहाँ, खजुराहो में, जो कि एमपी में है। मेरा सी मैच किया तीन से, तो देखिए काटिए सी तीन सी तीन, मेरा बी कटा और डी कटा। अब देखिए जो राजा रानी टेम्पल है वो कहाँ है? राजा रानी टेम्पल है भुवनेश्वर में, जो कि कहाँ पड़ता है, उड़ीसा में। मेरा बी मैच किया फोर से, तो कौन हुआ, ये है बी फोर, ये है बी फोर। हमारी समस्या अभी भी सॉल्व नहीं हुई। अब हमें देखना यह है कि ए और डी किससे मैच कर रहा है। तो जो भीमेश्वर टेम्पल है वो कहाँ है, ये है ककिंदा में, जो कि आंध्रा में है। मेरा डी मैच किया वन से, क्या हुआ मेरा आंसर, मेरा हुआ आंसर ए, क्योंकि सी में डी टू से मैच करा जो गलत है, तो मेरा आंसर हुआ ए। और जो विद्याशंकर टेम्पल है वो कहाँ है, वो है कर्नाटका में, ये टू से मैच करेगा।
Where is the famous Virupaksha temple located? Bhadrachalam, Chidambaram, Hampi, Srikalahasti. तो दोस्तों इनमें से जो विरूपाक्ष टेम्पल है वो हम्पी में बसा हुआ है। मेरा आंसर है सी। आपको ये ध्यान देना है ये कि हम्पी जो है वो कहाँ है? कर्नाटका में है और it is a part of group of monument and Hampi और इसको यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया है। हमारे यहाँ गया में, गया में जो महाबोधि टेम्पल है, महाबोधि टेम्पल जो है इसको भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया है। Virupaksha is a form of Shiva, तो ये जो टेम्पल है वो शिवा को डेडिकेटेड है। इस मंदिर को बनाया था लोक महादेवी ने, जो कि विक्रमादित्य द्वितीय की रानी थी। The queen built this temple to commemorate the king's victory over the Pallava of Kanchipuram. देखिए जो टेम्पल होते हैं उसके होते हैं आर्किटेक्चर। कौन कौन से आर्किटेक्चर? जो नॉर्थ है वहाँ होता है नगर आर्किटेक्चर, जो साउथ है वहाँ होता है द्रविड़ आर्किटेक्चर, वैसे ही है कलिंगा आर्किटेक्चर और वैसा आर्किटेक्चर। तो ये जो विरूपाक्ष टेम्पल है इसको बनाया गया है द्रविड़ा स्टाइल के अनुसार। और हमारा जो हम्पी है वो विजयनगर राज्य की एम्पायर की राजधानी थी, जो कि तुंगभद्रा रिवर के किनारे बसी हुई है। मेरा आंसर है सी। ये है हमारा Virupaksha temple. What was the immediate reason for Ahmad Shah Abdali to invade India? क्यों उन्होंने इंडिया को इन्वेड किया? तो दोस्तों हुआ क्या था कि जो, अ, मराठा थे उन्होंने उसके बेटे तैमूर शाह दुर्रानी को यहाँ से निकाल दिया गया, अ, निकाल दिया था। तो अपने बेटे के एक्सपल्शन का रिवेंज लेने के लिए अहमद शाह अब्दाली ने इंडिया को इन्वेड किया था और उन्होंने तृतीय बैटल ऑफ पानीपत, पानीपत के तृतीय युद्ध में, जो कि उन्नीस, अ, ये उन्नीस सौ नहीं सत्रह सौ इकसठ है, सत्रह सौ इकसठ में जो पानीपत के युद्ध हुआ था उन्होंने उसमें मराठाओं को हराया था। He wanted to avenge the expulsion of, by Marathas of his viceroy Timur Shah from Lahore. मेरा आंसर है A. Why Buddhism started declining in India in early medieval times? Buddha was by that time considered as one of the incarnation of Vindu, uh, Vishnu and thus became a part of Vaishnavism. जी हाँ दोस्तों, ये मेन कारण था बुद्धिज्म के, के डिक्लाइन का, पहला सही है। The invading tribes from Central Asia till the time of last Gupta king adopted Hinduism and persecuted Buddhist. जी नहीं, उन्होंने बुद्धिज्म को अडॉप्ट कर लिया था। मेरा दूसरा गलत हो गया। मेरा क्या है? मैंने काटा सी, मैंने काटा D. The king of Gupta dynasty were strongly oppose to Buddhism. ऐसा नहीं है दोस्तों, उन्होंने उसको सपोर्ट नहीं किया, मतलब उन्होंने उसको अपोज नहीं किया था। मेरा थ्री गलत हो गया। मेरा आंसर क्या है? मेरा आंसर है A, one only is the right.
Among the following president of India who was also the Secretary General of Non-Aligned Movement for some period? Sarvepalli Radhakrishnan, Venkatagiri, Giani Zail Singh, Shankar Dayal Sharma. Factual सवाल है, आंसर है सी, ज्ञानी जैल सिंह थे। In which state the Buddhist site Tobo monastery located? Arunachal Pradesh, Himachal Pradesh, Sikkim, Uttarakhand. Answer क्या है? आंसर है हिमाचल प्रदेश। अरुणाचल की भी एक मोनेस्ट्री जो है भी न्यूज में थी, वो कौन सी मोनेस्ट्री है आपको बताना है। ब्रदर उमाकांत एंड रमाकांत गुडेचा, ये, आ, ये क्या है? Dhrupad vocalist, Kathak dancers, sarod maestros, tabla player. तो दोस्तों ये जो है वो ध्रुपद वोकलिस्ट हैं, आंसर है ए। Mahamastakabhisheka, a great religious event is associated with and done for who of the following? Bahubali, Buddha, Mahavir, Nataraja. तो दोस्तों ये जो त्योहार है, ये जो इवेंट है वो जैन का है। जैन इसे कहते हैं, अ, करते हैं बाहुबली के लिए। मेरा आंसर है ए। इसके बारे में आप एक बात और देखिए कि ये जो महामस्तकाभिषेक है वो एक जैन फेस्टिवल है जिस जो हर 12 साल पे एक बार होता है। कहाँ होता है? ये होता है श्रवण बेलगोला में, जो कहाँ है? कर्नाटका में है। Consider the following pairs. Tradition दिए गए हैं आपको, घटका, मधुबनी पेंटिंग और श्रेयस्कबा साधु दर्शन फेस्टिवल। तो दोस्तों ये जो घटका है वो कहाँ का है? ये पंजाब का है। मधुबनी पेंटिंग कहाँ है? ये बिहार से है। तो सेकंड मेरा मैच कर गया बिहार से, मेरा सेकंड सही है। पहला दे दिया केरला, ये गलत है, फर्स्ट गलत है, तो मैंने काटा ए, मैंने काटा डी। मेरा आंसर क्या है? मुझे पता है कि सेकंड सही है, इसलिए मेरा आंसर है सी। क्यों? क्योंकि बी में टू नहीं आ रहा। In collaboration with David Hare and Alexander Duff, who of the following established Hindu College at Calcutta? Derozio, Vidyasagar, Keshav Chandra Sen, Raja Ram Mohan Roy. Factual सवाल है, आंसर है राजा राम मोहन राय, जिन्होंने इस कॉलेज की स्थापना की थी। कब इसकी स्थापना की थी उन्होंने? 1817 में। Who among the following prime minister sent Cripps mission to India? कौन थे ब्रिटेन के प्रधानमंत्री उस वक्त? मैकडोनल्ड, बाल्डविन, चैम्बरलेन, चर्चिल। तो दोस्तों उसमें उसके पीएम थे डी चर्चिल। तो दोस्तों आज हमने डिस्कस किया है Indian History और Art and Culture के वो क्वेश्चन जो UPSC Prelims 2009 और 2010 में आए थे। आपको लेक्चर कैसा लगा आप हमें बताइए। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, take care.